असलाम लेकुम एवर्यवान वेलकम बैक टू माय चैनल फ्रॉम लाहॉर आज हमारा लाहॉर में डे आउट है और हम सबसे पहले गए लक्षमी स्टेशन क्यूंके मैं चाहती थी कि एना लोग औरिंज ट्रेन देखें जो के फिलहाल लाहॉर में ही अवेलिबल है तो इसलिए ह जा रहे हैं और इंज ट्रेन राइट लेने के लिए और यहां से हम जाएंगे अनारकली स्टेशन तो मेरे साथ रहिएगा और इस व्लोग को एंड तक सरूर देखेगा नो डाउट और इंज ट्रेन इस्टेशन बहुत ही खुबसूरत बनाए गये हैं मुझे में बहुत पहले से अवीलिबल है यह टेक्नॉलोजी बट एट लिस्ट आई है इस बात की भी खुशी है देर आए दुरुस्त आए यहां पर हमने जो टिकेट बाई किया वो हमें 40 रुपीस पर हैट पड़ा जो के बहुत ही रीजनेबल था हमने जाना था लक्षमी तो मेरे साथ रहे और हमारे सफर को इंजोई कीजिए बच्चे बहुत एक्साइटेड है और इस ट्रेंड में ट्रेवल करने के लिए और उन से जादा मैं एक्साइटेड थी उनको और इस ट्रेंड में ट्रेवल करवाने के लिए हलाकि मैं पहले भी ट्रैवल कर चुकी हूँ लेकिन मुझे बड़ा मज़ा आता है और इंज ट्रेन में ट्रैवल करने में और यहां हम अपनी ट्रेन का वेट कर रहे थे जो थोड़ी ही देर में आ गई थी और यहां शुरू हुआ हमारा फोटू सेशन जब अच्छी लोकेशन हो अच्छा बैक्गराउंड हो तो पिच्टर लेना तो बनता है और जब सभी पिच्टर्स ले रहे थे तो मैं कैसे पीछो रह सकती हूँ तो मैंने हाली से कहा कि आप मेरी भी पिच्टर्स लें यहां पर वैसे तो हमारा च्छोटा सा सफर ता लक्षमी स्टेशन से अनारकली स्टेशन तक का लेकिन हमने सफर को खूब इंजॉय किया मदा आया? कैसा लगा आप लोगो औरिंज ट्रेंड में सफर? बहुत अच्छा गुड़ चलो बाकी खूबता है अनारकली स्टेशन पर उतरने के बाद हम आए ब्रिक्फस्ट करने यह कोई चने वाली गली थी यहां पर डो-तीन रेस्टरंट्स बने वे थे हालार और अवेज भाई को लाहौर के छोले खाने थे तो हम आए यहां पर छोले खाने जो के मुझे बिलकुल नहीं पसंद तो मैंने जस्ट लसी भी ब्रिक्फस्ट करने के बाद हम सबसे पहले पहुंचे मीनार पाकिस्तान जिसे यादगार पाकिस्तान भी कहा जाता है यह लाहौर की बहुत ही फेमस जगा है और मीनार पाकिस्तान दिखना तो बनता ही है इसके इलावा यहां मौसम भी बहुत प्यारा हो रहा था तो हमने खूब इन्जॉय किया यहां अबाद अपने ममा बाबा की पिचर्स क्लिक कर रहा था और आपको पते हमारे इस ट्रिप का सबसे बेस्ट फोटोगरफर अवेज भाई और अबाद थे दोनों ही बहुत अच्छी पिचर्स क्लिक कर रहे थे पूरे ट्रिप पर लेकिन अबाद का तो जवाब ही नहीं था क्यूंकि अबाद एक एक चीज नोट कर रहा था ता भी स्कॉफ ठीक करें ता भी शिर्ट सही करें ता भी यहां बैठें ता भी इधर देखें ता भी साइट पर देखें तो इबाद से पिच्चर्स क्लिक करवा कि मुझे बड़ा मजाया और वो सारी पिच्चर्स आपको इंस्टाग्राम पर मिलेंगी मेरा इंस्टाग्राम हैंडलिंग मैंने यहां मेंचन कर दिया है तो फॉलो कर ना मत भूलिएगा उसके बाद हम पहुंचे लाहॉर फोर्ट यानि के शाही किला यहां का इंटरिंस टिकेट जिस्ट 50 रुपीज था हमने टिकेट्स बाई किये अपने टिकेट्स लिए और उसके बाद हम चले शाही किला बूलिए अगर आप लाहॉर आए और आपने शाही किला नहीं देखा तो मेरी नजर में आपने कुछ भी नहीं देखा क्योंकि I'm a big fan of history, historical places, मुझे historical places विजिट करना बहुत बहुत जादा पसंद है, मुझे अगर आप daily historical places विजिट करवाएंगे और same places विजिट करवाएंगे मैं बहुत जादा प्यार है, तो मेरे साथ खुमे अब आप शाही किला, शाही किले में आपको गाइड भी मिल जाते हैं और इस तरह के signboards भी लगेवे होते हैं जिनके ओपर हर जगा की location mention होती है, इसके इलावा उस जगा के बारे में details भी mention होती है, उर्दू और English दोनों में ल किस साथ पूरे टूर पे होते हैं, यानि के पूरे शाही किले के टूर पे, लेकिन अवेज भाई और मैप पहले भी आ चुके थे शाही किला तो अवेज भाई ने का किस बार हम गाइड नहीं लेते हम खुद इनको गुमाएंगे ये पूरी जगा और सारी हिस्ट्री हमारे लेफ्ट साइड पे मौझूद है खड़क सिंग का महल, खड़क सिंग महाराजा रंजीत सिंग के बेटे थे जिनके लिए ये कहावत तो आपने सुनी ही होगी कि खड़क सिंग के खड़कने से खड़कती हैं खिड़कियां और सामने है खवाबगा जहांगीर की, इस जी तो इस वक्त हम लोग हैं शाही किले में और यहां पर बहुत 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 जादा गर्मी हो रही है, सांस भी ली जारी मुझ से क्योंके हवा बिल्कुल बिल्कुल बंद है और हालत बहुत बुरी हो गई है, इतना टिशू पेपर यूज किया है कि मेरा पूरा मेक अप दूल चुका है इस फक्त और मगर क्या करें घूमने के लिए इतना तो करना ही परता है अचारी ड्रस मैंने इस्पेशली आज शाही के लिए क्लिए पहना है और यह मैंने काफी कांदे सम्हाल के रखा हुआ था मैचाती थी इसको फिसी जगा पहना जाए जहां पर थोड़ अब हम मौजूद हैं सिक आर्ट गैलरी में ये भी शाही के लिए के अंदर ही बनी हुई है और ये है महाराजा रंजीत सिंग की घोड़ी जो कि उनकी बहुत ही पसंदीदा घोड़ी थी जिस वजह से उन्होंने इसकी ममी बनाकर यहां रख दी थी और ये हैं वो हत्यार जो उस दौर में इस्तमाल हुआ करते थे बच्चे ये सारे हत्यार देखके बहुत जादा एक्साइटिड हो रहे थे मेरी तरह मैं भी बहुत जादा एक्साइटिड होती हूँ हिस्ट्री से रिलेटिड कुछ भी देखने को मिल जाए तो बहुत ज्यादा है यहाँ पर इस वज़ा से ज्यादा शूप नहीं कर पारी मैं। हमारे लेफ्ट साइट पे मौझूद है बारूत खाना और शाही बावर्ची खाना उस तरफ हम नहीं जा रहे हैं क्यूंकि काफी जगाएं हकूमत की तरफ से क्लोस्ट थी तो अब हम राइट साइट पे जाएंगे जहां पर है ऐलेफेंट स्टेर्स वो स्टेर्स जहां से ऐल हार निकल जाएंगे मेरे पैर बहुत बहुत बुरे तरीके से जल रहे हैं इसलिए मैं ज्यादा शूट भी नहीं कर पारी और मुझे दौड लगानी होगी बहुत जमीन गरम हो रही है बहुत ज्यादा और चपल पेंके मिया आनी से थे बाद में मिलती हूं संगे मरमर के ट बने हैं तो यहां से क्लिप बनाती हूं इस खुबसूरत मस्जिद का माशाला माशाला बहुत खुबसूरत है मुझे लिए से घषा जहा से अप्रेट है जसके है करी के लिए में व्रेटों करते हैं और सुरी को अद्च चाह से पिर जायंगे ते ही दो वर ना फिर आ जाएंगे आंगे आगे से आगे देखले ते मनन यहीं एजा लेंगे खाना फूट कोट हम काफी जल्दी आ गए थे अभी हमारा डिनर टाइम हुआ नहीं था तो हमने सोचा कि क्यों ना यहां पर थोड़ी सी शॉपिंग की जाए फूट कोट में ही आगे यह कुछ शॉप्स बनी वी थी जहां पर काफी एंटीक चीजें मिल रही थी मगर प्राइज इतनी रीजनिबल नहीं थी थोड़ी सी एक्स्पेंसिव थी यहां पर हर चीज मुस्तफा को अच्छा लग रही घुड़ा आप क्या देख रहे हैं यहां इनके शॉक और मुझे अच्छी लग रहे हैं यह टैबिल्स है ना है ना बहुत प्यारी लग रहे हैं यह देखो बड़ा वाला बॉक्स भापी जुल्री बॉक्स देख रहे हैं गूम खुम के हम काफी ठक चुके हैं तो अब है हमारा डिनर टाइम बॉक्स देख रहे हैं पर फिर भी रेट में जमीना स्वां जापर रहे हैं साड़े चार सो कहां सोला सो ओं कहने बाले मुझको फरे भी कौन फरे भी रहे यह बता है जिसने गं दिया त्यार की फार्दी यां जिसने प्यार की दिया किस दिया आप नहीं के जमीना सै तिर शाख आज से नहीं अविपता। कि अंव ऐसलाइव पेसलों पिंग्ष्ड़र आप में आपको चुआ जुआए झाल झाल